दोस्तों सबसे पहले आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel CrazyGyaan पर। किसी दिन ऐसे करते करते मैं इस टेबल को तोड़ दूंगा। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि आप सभी के फ़ोन में डायल पैड जरूर से होगा। डायल पैड का इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन में किसी भी नंबर को मिलाते होंगे, किसी भी नंबर को डायल करते होंगे, या फिर आप सभी को अपने फ़ोन में किसी भी कॉन्टैक्ट को ढूंढना होता है तो आप अपने फ़ोन के कॉन्टैक्ट में जाते हैं, वहाँ पर किसी भी नंबर को ढूंढते हैं, फिर उस नंबर के ऊपर क्लिक करते हैं, तब जाके आप उसे कॉल करते होंगे। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अब से आप सभी को अपने फ़ोन में किसी को भी कॉल करने के लिए आप सभी को अपने फ़ोन के डायल पैड में नहीं जाना, उसके नंबर को नहीं मिलाना, बल्कि जिसको भी आप कॉल करने वाले हैं सिर्फ और सिर्फ आप सभी को अपने फ़ोन में उस बंदे का नाम बोलना है और आपका जो फ़ोन है खुद ब खुद उस बंदे को कॉल मिला देगा। तो है ना दोस्तों काफ़ी गजब की ट्रिक। तो इस प्रकार की सेटिंग अगर आप भी अपने फ़ोन में करना चाहते हैं ताकि जिसको भी आप कॉल करने वाले हैं सिर्फ आपको उस बंदे का नाम बोलना है और आपका जो फ़ोन है उस बंदे को कॉल मिला चुका होगा और आसानी से आप उससे बातें कर सकते हैं। तो इस तरह की सेटिंग अगर आप भी अपने फ़ोन में करना चाहते हैं तो चलिए अब जल्दी से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर मैं आप सभी को लाइव एग्जांपल देके दिखा देता हूँ कि किस तरीके से जैसे आप अपने फोन में किसी का भी नाम बोलेंगे तो आपका जो फोन है उस बंदे को कॉल मिला देगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आप सभी को एग्जांपल देके दिखा देता हूँ, उसके बाद मैं आप सभी को सिखाऊंगा कि किस तरीके से ये सेटिंग आप भी अपने फोन में कर सकते हैं। तो सबसे पहले जैसे मैं अपने फोन के डायल पैड पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मुझे प्रेस एंड स्पीक के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ, कॉल अमन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने अपने फोन में कॉल अमन बोला तो यहाँ पर उस बंदे को कॉल लग चुका है। तो इस प्रकार की सेटिंग अगर आप भी अपने फोन में करना चाहते हैं ताकि जब भी अपने फोन के डायल पैड में आप जाएं तो सिंपली यहाँ पर आप सभी को उस बंदे का नाम बोलना है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कॉल नील। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे मैंने कॉल नील बोला तो यहाँ पर दोबारा से मेरे फोन ने उस बंदे को कॉल मिला दिया। तो इस प्रकार की सेटिंग अगर आप भी अपने फोन में करना चाहते हैं तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूं इसके लिए आप सभी को अपने फोन में कौन सी सेटिंग करनी है। दोस्तों सेटिंग के बारे बताने से पहले सबसे पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक आप जरूर से कर दीजिएगा। चैनल को अगर आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को भी आप जरूर से SUBSCRIBE कर लीजिए। बगल में आप सभी को घंटी के ऊपर क्लिक करके ऑल के ऊपर आप सभी को सेट कर लेना है। इस वीडियो को आपको अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे भी शेयर कर देना है ताकि उन्हें भी इस ट्रिक के बारे में पता चल सके। फिर आप सभी को वीडियो के कमेंट में एक छोटा सा कमेंट भी लिख देना है और कमेंट में आप सभी को लिख देना है कॉल ट्रिक, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर आपको कॉल ट्रिक लिख देना है और जैसे आप ये लिख देंगे तो आप सभी को लिख के सेंड कर देना है। अब जैसे आप ये लिख के सेंड करते हैं तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कौन सी ट्रिक है जिस ट्रिक को आप अपने फोन में करके आप अपने फोन में बोल के किसी को भी कॉल लगा सकते हैं। दोस्तों इस प्रकार की सेटिंग करने के लिए ताकि आप भी अपने फोन से किसी को भी बोल के कॉल कर सकें, इसके लिए आप सभी को अपने फोन में सबसे पहले एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। अब इस एप्लीकेशन का जो लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है तो वहां से आपसे डाउनलोड कर लीजिएगा।
इस एप्लीकेशन का नाम है वॉइस कमांड। अब जब इस एप्लीकेशन को आप अपने फोन में डाउनलोड करके ओपन करेंगे तो सबसे पहले यहाँ पर आप सभी के सामने इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा, जहां पर आपको गो अहेड के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है, फिर आपको अलाउ करना है और यहाँ पर आपको सारी परमिशन को इस तरीके से अलाउ कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगर आपके पास Xiaomi का फोन है तो यहाँ पर आपको सेटिंग के ऊपर क्लिक कर देना है और सेटिंग के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप सभी के सामने ऑटो स्टार्ट का एक ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन को ढूंढ लेना है, इसको आप सभी को इस तरीके से ऑन कर देना, ठीक है। ऑन करने के बाद आप सभी को वापस से बैक चले जाना है, फिर आप सभी को वापस से सेटिंग के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो जो भी यहाँ पर रेड कलर में ना, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है, इसके ऊपर क्लिक करना है और नीचे आप सभी को ऑलवेज अलाउ के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जितने भी रेड है सबको यहाँ पर आपको अलाउ कर देना है ताकि ये जो एप्लीकेशन है आपके फोन में अच्छी तरीके से काम कर सके। अब दोस्तों हमने जो भी सेटिंग है, जो भी परमिशन है, सबको अलाउ कर दिया है। इसके बाद यहाँ पर आपको इस एप्लीकेशन में और भी सेटिंग करनी है, तो सिंपली यहाँ पर आप सभी को यहाँ पर सेटिंग के बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जनरल सेटिंग के ऊपर क्लिक कर देना है और जनरल सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको कस्टम काउंटडाउन टाइमर के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको जीरो सेकंड वाला सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आप सभी को कुछ नहीं करना, सिंपली आप सभी को बैक चले जाना है। अब बैक जाने के बाद जैसे ही यहाँ पर आप किसी का भी नाम बोलेंगे तो तुरंत के तुरंत आपका फोन उसे कॉल लगा देगा। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, कॉल अमन। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने इस बंदे का नाम बोला तो मेरे फोन ने इस बंदे को कॉल लगा दिया। तो इस तरीके से ये सेटिंग आप भी अपने फोन में कर सकते हैं। तो उम्मीद करूंगा ये जो सेटिंग आप सभी को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा और चैनल को भी SUBSCRIBE कर लीजिएगा। Thank you.